नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे। और गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Boarding Pass के बारे में कि बेसिकली Boarding Pass क्या होता है, इसकी क्या ज़रूरत होती है, हमें ये कैसे मिलता है और आखिर इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है during our flight journey. Basically दोस्तों, जब भी हम बाई एयर ट्रेवल करते हैं, हवाई जहाज़ पर यात्रा करते हैं, तो वहाँ पे जो है हमें एक Boarding Pass की आवश्यकता होती है। जिस प्रकार से हमें ट्रेन में जर्नी करने के लिए हमें रेलवे की टिकट की ज़रूरत होती है, हमें बस में ट्रेवल करने के लिए बस की टिकट ज़रूरी होती है, लेकिन फ़्लाइट में यहाँ पर थोड़ा सा जो है यहाँ पर डिफरेंस है, क्योंकि फ़्लाइट में जर्नी करने के लिए आपके पास सिर्फ टिकट ही होना ज़रूरी नहीं है। टिकट के अलावा जो है उसके बाद एक और अलग फेज़ होता है जिसमें आपको एक Boarding Pass दिया जाता है। और बोर्डिंग का मतलब यही होता है कि एक ऐसा पास जो आपको मिलेगा तभी आप फ़्लाइट पे बोर्ड कर सकते हैं। बोर्ड का मतलब होता है बैठना, ठीक है। तो बोर्डिंग का मतलब यही हुआ कि जब आप उसमें बैठेंगे तो उसके लिए आपको एक पास की ज़रूरत होगी और उसके बाद ही आप वहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों, आप जिस तरीके से ट्रेन में क्या होता है कि आपको ट्रेन में बैठने के लिए सिर्फ एक टिकट की ज़रूरत होती है, आप टिकट लेंगे और आप जो है डायरेक्टली ट्रेन के अंदर बैठ जाते हैं। आपको ट्रेन से पहले आपके टिकट की कहीं भी जांच नहीं की जाती है। अगर आप बस से ट्रेवल कर रहे हैं तो क्या होता है कि आप बस का टिकट लेके बस में बैठ गए और वहाँ पर कंडक्टर चेक करने आएगा, लेकिन हवाई जहाज़ में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर थोड़ा सा सुरक्षा दृष्टिकोण से जो है नियमों में बदलाव किया गया है। यात्री के आ, आ, जो जर्नी है, यात्री का जो यात्रा है, उसको और सुगम और सुलभ बनाने के लिए जो है और उसके साथ ही सिक्योरिटी, सुरक्षा को ऐड करने के लिए आ, यहाँ पे जो आपकी जो टिकट होती है, जो आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं, तो बेसिकली उसमें क्या होता है, केवल कंफर्मेशन होता है। मतलब ये कि आपका इस इस डेट में फलाना एयरलाइन कंपनी के अंदर आपका टिकट बुक है और आपकी यात्रा की तारीख ये है और आपका पीएनआर नंबर ये है। लेकिन आपका जो हवाई जहाज़ टिकट आप बुक करते हैं उसमें कहीं भी जो है आपको सीट नंबर नहीं लिखा होता है। जबकि आप अगर ट्रेन का टिकट बुक करते हैं तो आपके टिकट के अंदर ही आपका सीट का नंबर भी बुक होता है, लेकिन फ़्लाइट के टिकट में कभी भी आपको सीट नंबर नहीं दिया जाता है, क्योंकि ये जो है एक अलग लेवल का यहाँ पे सिक्योरिटी जांच होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि जो टिकट आप ऑनलाइन बुक करते हैं ये आपकी जांच की जाती है जैसे ही आप एंट्री करते हैं एयरपोर्ट पे, ठीक है। आपको एयरपोर्ट के अंदर एंट्री करने के लिए ही टिकट दिखाई दिखाना आवश्यक होता है। आपको अपने टिकट के साथ अपना कोई आईडी proof like Aadhaar card, PAN card आपको दिखाने के बाद ही उसके अंदर आपको एंट्री मिलती है। अब जैसे ही आप वहाँ पे एंटर करेंगे तो आपने जिस एयरलाइन के थ्रू अपना टिकट बुक किया होगा, लाइक अगर आपने इंडिगो के साथ अपना टिकट बुक किया है, ठीक है, तो आपको इंडिगो वाले काउंटर पे जाना होता है और वहाँ पे आपको टिकट दिखानी होती है। तो आपका टिकट का काम यहीं तक था, पहला कि आपको एंट्री लेना है और दूसरा कि आपको अपने एयरलाइन कंपनी के काउंटर पे जाना है। तो वहाँ पे क्या है कि आपका जो पीएनआर नंबर होगा उसके थ्रू जो है वहाँ पे आपके नाम से एक कुछ इस प्रकार का Boarding Pass जो है आपको इशू कर दिया जाएगा, जिसमें कि Boarding Pass के अंदर जो है आपका पीएनआर नंबर, ई टिकट नंबर और आपका सीक्वेंस नंबर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद जो है पैसेंजर का नाम, आपका फ्लाइट का नंबर, फ्लाइट की डेट और उसके बाद जो महत्वपूर्ण होता है यहाँ पे आपका सीट नंबर, आपका सीट नंबर आपको कौन सा सीट प्रोवाइड किया गया है ये इसी समय आपको पता चलता है, ठीक है। और कहाँ से कहाँ तक जाना है ये मेंशन रहेगा। और उसके बाद जो है आपको किस गेट से, देखिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जो हवाई अड्डा होता है उसका कैंपस बहुत बड़ा होता है, वहाँ बहुत सारी हवाई जहाज़ें जो है घंटे घंटे टेक ऑफ होती है, लैंड होती है, तो उसमें आपका जहाज़ कहाँ से खुलेगा, कहाँ आपको बैठना है, तो इसको और सुविधाजनक बनाने के लिए आपके Boarding Pass पे जो है गेट नंबर मेंशन किया रहता है कि फलाना गेट से आपका जो फ्लाइट है वो टेक ऑफ होगा। तो ये जो है काफ़ी ईजी बना देता है आपके जर्नी को, जिससे आपको पता चल जाता है कि इस गेट से जो है मुझे अंदर जाना है। उसके बाद जो है फ़्लाइट का जो डिपार्चर टाइम होता है उससे आधा घंटा पहले जो है बोर्डिंग स्टार्ट हो जाता है, मतलब कि आपको पहले ही बैठा दिया जाता है। तो आपके फ्लाइट बोर्ड पे, Boarding Pass पे आपका जो बोर्डिंग टाइम होता है ये भी मेंशन किया रहता है, जो कि बहुत महत्वपूर्ण होता है कि कब आपको अपने हवाई जहाज़ पे बैठना है। और ये Boarding Pass आपके पास रहेगा तभी जो आगे की प्रोसेस होती है, जो आपका सुरक्षा जांच होता है जिसमें आपके बैगेज की तलाशी ली जाती है, आपकी पूरी फुल बॉडी तलाशी ली जाती है, तो इसके लिए जो है आपके पास Boarding Pass होना ज़रूरी है। और Boarding Pass का एक और खासियत यह है कि जब अगर आपके पास कुछ बड़ा सा लगेज हो जिसको आप अपने साथ फ्लाइट में कैरी नहीं कर सकते हैं, तो आप उसको वहीं पे जमा कर दें। ये उनकी जिम्मेदारी होती है कि वो आपके लगेज को हवाई जहाज़ पे चढ़ाएंगे, फिर वहीं से वो उतारेंगे और जो आपका डेस्टिनेशन सिटी है वहाँ वो खुद निकाल कर आपको दे देंगे। तो इसके लिए आपके Boarding Pass के पीछे एक और स्टिकर लगा देते हैं, जिससे आपका सेम स्टिकर आपके लगेज पे भी रहेगा और सेम स्टिकर आपके Boarding Pass के पीछे भी रहेगा, ताकि वहां उतरने के बाद ये वेरीफाई हो सके कि ये आपका ही लगेज है। सो गाइज ये थी पूरी कहानी, ये था पूरा एक्सप्लेनेशन Boarding Pass क्या होता है और इसकी क्या ज़रूरत होती है। तो I hope guys इस वीडियो देखने के बाद आपके माइंड में जो भी कन्फ्यूज़न था Boarding Pass को लेकर ये पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका होगा। अगर आपके मन में किसी प्रकार का और क्वेश्चन है हवाई जहाज़ से रिलेटेड, फ्लाइट से रिलेटेड, वीज़ा से रिलेटेड, तो बेशक आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के सवालों का जवाब देने में। तब तक दोस्तों अगर आप हमारे चैनल Passport Helpline पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि अगली बार जब मैं कोई नए और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद।